अब यहाँ पे ये वाला जो कोर्स है django, इस पे अगर मैं जाता हूँ, मैंने कहा शो मोर, तो यहाँ पे कोर्सेज आते हैं, ठीक है। यहाँ से हमने अपनी जो कहानी है वो शुरू की थी लॉगिन करने वाली, क्योंकि यहाँ पे हमें करना था कि आप लॉगिन हो तो आप जो प्रीवियस जो, जो प्रीव्यू लेक्चर्स हैं वो आप देख सकते हो, और अगर लॉगिन हो तो आप प्रीव्यू लेक्चर भी देख सकते हो, बिना लॉगिन के भी देख सकते हो। लेकिन आप अगर लॉगिन हो और आपने वो परचेस नहीं किया है कोर्स, तो जो बाकी के जो लेक्चर्स हैं, जैसे कि इसमें आप देखोगे दो या तीन लेक्चर जो हैं वो प्रीव्यू लेक्चर हैं, बाकी के लेक्चर प्रीव्यू लेक्चर हैं, हाँ, दो तीन प्रीव्यू बाकी नहीं है, बाकी के पेड हैं। तो अगर आप लॉगिन हो और आपने ये कोर्स खरीदा है तो ही आप आगे की देख सकते हो, ठीक है। तो ये हमको यहाँ पे करना है। तो अभी मैं कौन सा कोर्स देख रहा हूँ, ये, ये जो कोर्स है ये django बेसिक्स वाला। मैं अगर django कोर्स में जाता हूँ, मैंने कहा कोर्सेज और यहाँ पे है django बेसिक्स, तो इसमें अगर आप देखेंगे वीडियोज़ में तो यहाँ पे केवल दो ही लेक्चर हैं जो कि प्रीव्यू हैं। तो अगर मैं तीसरे पे क्लिक करता हूँ तो मैं उसको भी देख पा रहा हूँ, लेकिन मैंने उसको परचेज नहीं किया है। तो मैं यहाँ पे एक और फिर से कंडीशन लगाऊंगा कि आपने परचेज किया, अगर किया है तो ठीक है, नहीं किया तो हम आपको दिखाएंगे इनरोल पेज, तो चेकआउट पेज दिखाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं, कैसे करना है इसको देख लेते हैं। तो मैं क्या करूँगा, वी एस कोड में जाऊँगा वापस, जहाँ से हम कोर्स को चेंज कर रहे हैं, जहाँ से पेज हम चेंज कर रहे हैं वहाँ जाएंगे, कोर्स डॉट पी वाई में जाएंगे। ये रहा course page, ये मुझको course page देता है। तो यहाँ पे आप देखो ये मुझको सीरियल नंबर यहाँ पे मिलता है। अगर सीरियल नंबर अगर आपने कोई दिया है तो उस सीरियल नंबर के हिसाब से, आ, जो आप लेक्चर नंबर दे रहे हो उसके हिसाब से मैं लेक्चर को शो करता हूँ। तो यहाँ पे मुझे, मुझे मिल गया वो सीरियल नंबर, यहाँ पे मुझे मिल गया वो वीडियो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या चेक करूँगा कि अगर वीडियो प्रीव्यू वीडियो है, तो ये मैंने यहाँ पे चेक किया, अगर वीडियो प्रीव्यू वीडियो है और अगर आप लॉगिन नहीं हो तो मैंने यहाँ पे इसको रीडायरेक्ट कर दिया लॉगिन पेज में। लेकिन मैं अभी लॉगिन हूँ, ठीक है, मैं अभी लॉगिन हूँ, तो उस केस में मुझे क्या करना है, तो मैं क्या कर लेता हूँ, जो इस प्रीव्यू है इसको मैं टॉप पे लेके चले जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक कंडीशन लगा लेता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा, मैंने यहाँ पे लिखा if, if video is not preview, okay. तो उसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ, मैंने उसको यहाँ से कट किया, यहाँ पे मैंने उसको पेस्ट किया। इसका मतलब क्या है कि अगर वीडियो प्रीव्यू फॉल्स है तो मुझे यहाँ पे कंडीशन चेक करना कि आप लॉगिन हो, तो मैं इसको रखूँगा इसके अंदर यहाँ पे और इस एंड को यहाँ से रिमूव करूँगा। अब आप इसको अगेन रीड करो, यहाँ पे इतने सारे ब्रैकेट्स क्यों लगे हैं, रिमूव कर देते हैं इसको हम, ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे ये आ गया। अगर वीडियो प्रीव्यू फॉल्स है तो इसका मतलब है मैं चेक करूंगा आप लॉगिन हो कि नहीं। तो मैंने यहाँ पे चेक किया is authenticated, अगर आप लॉगिन नहीं हो तो मैंने कहा रीडायरेक्ट, अगर आप लॉगिन हो तो अब मैं आऊँगा एल्स में, ठीक है, आप लॉगिन हो। अब अगर आप लॉगिन हो तो मैं चेक करूंगा क्या आपने ये कोर्स खरीदा है, अगर खरीदा है तो ठीक है, नहीं खरीदा है तो फिर से हम लॉगिन पेज उसको दिखा देंगे, ठीक है। तो चलते हैं वापस से चेकआउट पेज में और यहाँ से मैं ये कोड अगेन यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ये वाला इतना कोड मैंने कॉपी किया, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया।
ये किया, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यूज़र कोर्स मिलेगा, ये रहा यूज़र कोर्स। ओके, नाउ ये यूज़र कोर्स कहाँ से आया, इंपोर्ट करेंगे, ये कर लिया इंपोर्ट। यहाँ पे मुझे यूज़र चाहिए, तो जो लॉगिन किए हो, मतलब यहाँ पे देखो आप लॉगिन नहीं हो तो लॉगिन पेज दिखा दिया, अगर आप लॉगिन हो तो हमको वो यूज़र चाहिए, यूज़र मुझे कहाँ से मिलेगा, सो रिक्वेस्ट डॉट यूज़र से मुझे वो यूज़र मिल जाता है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा यूज़र इज इक्वल्स टू, हमने यहाँ पर लिखा रिक्वेस्ट डॉट यूज़र, तो उससे मुझे वो यूज़र ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। तो वो यूज़र मैंने इसको पास किया, वो मैंने कोर्स पास किया, मैंने यहाँ पे चेक किया क्या आप यूज़र कोर्स है कोई, अगर यूज़र कोर्स मिल गया मतलब आप इनरोल हो, अगर मिल गया तो इनरोल हो, नहीं किया, नहीं मिला तो यहाँ पे एक एरर आएगा, तो यहाँ पे एक्सपेक्ट ब्लॉक चलेगा। जब ये वाला ब्लॉक चलेगा तो यहाँ से मुझे क्या करना है, रीडायरेक्ट करना है लॉगिन पेज, नहीं लॉगिन पेज रीडायरेक्ट नहीं करना क्योंकि मैं तो लॉगिन हूँ ना, तो लॉगिन हूँ तो मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ से चेकआउट पेज देना है। फॉर एग्जाम्पल वापस आते हैं, मैं लॉगिन हो चुका हूँ, ठीक है, मैंने इस कोर्स को परचेज नहीं किया है, ओके कोर्स परचेज नहीं किया, मैंने क्लिक किया लेक्चर नंबर फाइव पे, तो क्या होना चाहिए, मैंने कोर्स परचेज नहीं किया तो मुझे चेकआउट पेज मिलना चाहिए कि यूज़र आपने जो कोर्स ही परचेज नहीं किया तो पहले कोर्स परचेज करो फिर आप लेक्चर नंबर फाइव देख पाओगे, ठीक है। मुझे यहाँ से चेकआउट पेज देना है, तो रीडायरेक्ट करेंगे हम चेकआउट पेज में, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। एरर आ गया मतलब कि आप आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया, चेकआउट पेज में लॉगिन करेंगे तो चेकआउट पेज लॉगिन करने के लिए हमको उसका नेम चाहिए, U R S dot P Y में आएंगे, चेकआउट करने के लिए जो हमको नेम है ये है चेक पेज, इसको मैं प्रॉपर नेम दे देता हूँ, मैंने इसको लिख दिया चेकआउट, ओके कॉपी किया, चेकआउट दिया, वापस आते हैं, रीडायरेक्ट करना है हमको चेकआउट पेज में, तो ये मैंने कर दिया चेकआउट, ओके। तो इस एरर को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत हमको नहीं है, सेव किया। तो चलते हैं उसको चेक कर लेते हैं एक बार और फिर से देख लेते हैं। अगर वीडियो प्रीव्यू वीडियो है तो क्या करेंगे, वीडियो दिखा देंगे, लेकिन अगर वीडियो प्रीव्यू नहीं है तो उस केस में मैंने चेक किया कि आप लॉगिन हो, अगर आप लॉगिन नहीं हो तो लॉगिन पेज दिखाया, अगर आप लॉगिन हो तो उस केस में मैंने यहाँ पे चेक किया क्या आपने कोर्स को परचेज किया है, अगर आपने कोर्स परचेज किया है तो ट्राई प्रॉपर चल जाएगा, एक्सेप्ट ब्लॉक नहीं चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आप वीडियो देख सकते हो। लेकिन अगर ये नहीं चला, अगर यहाँ पे यूजर कोर्स नहीं मिला मतलब कि एरर आएगा क्योंकि हमने गेट यूज़ किया, तो अगर कोई एरर आएगा तो यहाँ पे रिडायरेक्ट होंगे चेकआउट पेज में क्योंकि आप इनरोल नहीं हो। ओके, चलते हैं चेक करते हैं, पेज को रिलोड किया तो ये देखो पहले ही एरर आ गया। क्या एरर आया है मैं आपको दिखाता हूँ। ये आए लेक्चर नंबर टू देख सकता हूँ मैं, लेक्चर नंबर थ्री मैं नहीं देख सकता क्योंकि वो प्रीव्यू वीडियो नहीं है। तो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम दे रहा है कि checkout with no argument found, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने क्या किया, चेकआउट पेज यहाँ पे आ, सर्व किया, बट चेकआउट पेज को एक स्लग चाहिए होता है। यहाँ पे देखो स्लग चाहिए ना कि कौन सा कोर्स आपको चाहिए, तो वो स्लग हमको पास करना पड़ेगा, तो हम रीडायरेक्ट को यहाँ पे कीवर्ड आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे स्लग पास करना, स्लग ही मैंने क्यों लिखा, क्योंकि U R S dot P Y में एस टी आर में स्लग लिखा है, इसलिए मैं वहाँ पे स्लग लिखूंगा। तो स्लग इज इक्वल टू जो भी स्लग है इस कोर्स का वो मैं पास कर दूंगा यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कोर्स डॉट कोर्स डॉट स्लग, ठीक है। तो कोर्स का जो स्लग वैल्यू वो मैंने पास किया तो वो रिडायरेक्ट अब प्रॉपर हो जाएगा। नाउ चलते हैं वापस, पेज को किया रीलोड, अब देखेंगे आ, ये आ गया लेक्चर नंबर फोर पे मैंने क्लिक किया तो ये देखो चेकआउट पेज आ रहा है मेरे पास कि मुझे यहाँ पे कोर्स खरीदने की ज़रूरत है। परफेक्ट है ना। वापस चलते हैं, लेक्चर नंबर वन देखना है देख सकता हूँ, लेक्चर नंबर टू देख सकता हूँ, लेक्चर नंबर थ्री नहीं देख सकते, प्रॉपर है। नाउ चलते हैं अगेन, कहाँ पे चलना है इस बार, मैं चलता हूँ angular नाइन पे, शो मोर पे क्लिक किया, लेक्चर टू देख सकते हैं, लेक्चर थ्री देख सकते हैं, लेक्चर फोर नहीं देख सकते क्योंकि वो प्रीव्यू वीडियो नहीं है। सिंपल। नाउ एक्सप्रेस जेएस के साथ हम ट्राई कर लेते हैं क्योंकि मैंने इस कोर्स को खरीदा हुआ है। नाउ शो स्टार्ट कोर्सेज पे जाएंगे। ओके, स्टार्ट कोर्स काम नहीं कर रहा तो स्टार्ट कोर्स को कैसे काम करवाएंगे? जब हम शो मोर पे क्लिक करते हैं तो क्या होता है, कोर्स प्लस यहाँ पे क्या आता है उसका स्लग, तो यही यूआरएल हमको यहाँ पे यूज़ करना है, कोर्स स्लैश स्लग। तो जब स्टार्ट कोर्स में हम क्लिक कर रहे हैं तो उस बटन को हमको हैंडल करना है। तो चलते हैं होम पेज में, तो ये आ गया home dot H T M L. If condition में ये लगा है, यहाँ पे मुझे यूआरएल ऐड करना है, तो यहाँ पे लिखूंगा स्लैश कोर्स, स्लैश करके मुझे देना है कोर्स का स्लग, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा कोर्स डॉट स्लग। सेव किया, पेज पे रिलोड करेंगे, स्टार्ट कोर्स पे क्लिक किया तो ये आ गया express Mongo course, lecture number two, lecture number three, lecture number four, lecture number five. मैं सारे लेक्चर देख सकता हूँ क्योंकि मैंने इस कोर्स को परचेस किया है। ना अगर मैं कोर्सेज में आता हूँ और आपको मैं दिखाऊँ कि जो एक्सप्रेस मोंगो कोर्स है उसमें कितने वीडियो प्रीव्यू हैं, उसमें सिर्फ दो वीडियो प्रीव्यू हैं, बाकी के तीन वीडियो पेड वीडियोस हैं, पर मैं उसको देख सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने उसको परचेस किया है। ओके, तो एक चीज़ और हमको यहाँ पे करना है, वो क्या कि अगर मैं django कोर्स में आता हूँ और मैं यहाँ पे देखूँ, मैं इस पर हैंड ओवर करता हूँ, तो हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि जो लेक्चर डिसेबल्ड है, मतलब जो लेक्चर प्रीव्यू वीडियो नहीं है, उसको हम थोड़ा अलग कलर में दिखाएं, उसको थोड़ा डल कलर में दिखाएं, या फिर हम जो क्लिक है इसको हम इस पर, जब इस पर माउस ओवर करें तो हैंड ना दिखे, यहाँ पे, यहाँ पे हम उसको दिखा सकते हैं कि इसमें एक ऐसा रेड कलर का सर्कल दिखा सकते हैं कि आप इस पर क्लिक नहीं कर सकते, ये वाला जो लेक्चर है वो आपके लिए नहीं है। ठीक है, उस पर हम थोड़ा सी एस एस अप्लाई कर सकते हैं। देखेंगे हम इसको नेक्स्ट वीडियो में।